तो लोगों का कहना है कि UFC 299 जादा बेतर है UFC 300 का कार्ट से तो मैं उन लोग को बताना चाहता हूँ भाई साब आभी तो उहां पे 2-3 फाइट और चैंपेंशिप फाइट और एड होना बाकी है तो थोड़ा सबर करो तो उन लोग को मैच मेकिंग करने तो दो पहले आपका 300 का कार्ट तो एक बार देख लो बेंटम वेट सबसे बेंटम वेट डिवीजन में सबसे पहले फाइट होगा आपका डेविचन फिग्रेडो वर्सेस कोडी गार्बेंट के बीच में दोनो फॉरमरट चैंपियन हे तो दोनों अगर इंज़ूरी नहीं होता तो इसका फाइट इसलामाकाशेब का थाती होता आर्मन सारुकियन को लेलो लोग सोच रहे कि यही एक बंदा है जो इसलामाकाशिब को देठरोन कर सकता है मैं भी सोचना हूँ कि अर्मान सारुकेन ही एक है वो ऐसा बंदा होगा जो अजीजला मकाचिप को हरा सकता है त्रीन दोनों का फाइट है नेक्स आपका देखो मिदिल वेड डिवीजन में वो निकल वर्सेस कोडी बुरूंडेज देखो भई क्या-क्या फाइट किया हुआ है वो निकल अभी तक अंडिफीटेट है सबी कह रहा है कि खामजाची मैट जैसा इसका स्टाइल है एसलिंग, ग्रेपलिंग सब है, स्ट्राइकिंग सब है फैटरवेड डिवीजन में देखो केलविन कटर वर्सेस आपका एलजमीन स्टारलिंग का फाइट है एलजमीन स्टारलिंग जो कि आपका फॉर्मर्ट चेंपियन है वो फाइट कर रहा है फिर आपका लाइट हैभी बेड डिविजन में घिरी पहुच का फॉट कर रहा है आपका एलेकजंडर चेल्ण सब्सकुलिए फॉटो McMahon Don जबाब देना चाहिए तो इसी के वज़े से जबाब दिया हुआ तो आज के लिए इतना ही था होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्स्राइब कीजेगा तो आज के लिए तैंक यू